हेलो बच्चों, माई सेल्फ रघुराज सिंह, आप लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर vibrant physics by Raghuraj sir. ठीक है, आज लॉज ऑफ मोशन का लेक्चर नंबर थ्री स्टार्ट कर रहा हूँ। आज मैं दो कंसेप्ट आपको इंट्रोड्यूस करूँगा। एक तो मैं फंडा बताऊंगा what is the normal reaction, और एक बताऊंगा धागे का tension, what is the tension force. ठीक है, ज़्यादा लेंदी लेक्चर नहीं होगा तो छोटे-छोटे टुकड़ों में मैं ये वीडियो लगातार बनाता रहूँगा। ठीक है, चलिए तो हेडिंग लगा लीजिए, Newton's laws of motion lecture three, normal reaction and tension force. ये दोनों मुझे आपको बताने। वैसे तो normal reaction के साथ फ्रिक्शन फोर्स का रिश्ता होता है गहरा, पर असल में फ्रिक्शन के साथ ही मैं आपको कुछ डिटेल बताऊंगा, पर जिस क्रम में चल रहा हूं कुछ मजबूरियां होंगी, वैसे ही आप चलते रहो। ठीक है, चलिए तो देखिए यार, मैं आपको एक कंसेप्ट पहले क्लियर करता हूं, कॉन्टैक्ट फोर्स। हालांकि ये भी मैं अभी डिटेल नहीं बताऊंगा आपको कॉन्टैक्ट फोर्स। तो आपको मैं पिछली क्लास में, पिछले लेक्चर में इंट्रोड्यूस किया था मैंने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, और वहां पर मैंने ये बात आपको बहुत अच्छे से बताई थी कि जितने भी फोर्सेस दुनिया में होते हैं एक्सेप्ट ग्रेविटी, सब के सब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्सेज ही होते हैं। ये बात बहुत अच्छे से हमारी आपकी हो चुकी है। अब देखिए कॉन्टैक्ट का मतलब आप समझ रहे हैं स्पर्श, जहाँ पर टच हो जाना। तो जैसे देखिए एक ये सरफेस है और ये सरफेस, ये टच हो गए। ध्यान से सुनना, इसको मैंने मान लो सरफेस वन कह दिया, इसको सरफेस टू कह दिया। बड़े ध्यान से सुनना, मजा आएगा आपको। अब देखिए इस पॉइंट पर ये टच हुए, तो जहां पर पॉइंट पर टच होते हैं वहां पर ये बॉन्ड्स बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं? बॉन्ड्स, या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बॉन्डिंग हो जाती है यहाँ पर, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बॉन्डिंग, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बॉन्डिंग बन जाती है बच्चों। यहाँ पर क्या बन जाती है? Electromagnetic bonding. अब ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बॉन्डिंग होती है ये यहाँ पर बन गई। अब मान लीजिए ये इस तरीके से ऐसे बनी। कॉन्टैक्ट फोर्स को हम जनरली are से रिप्रेजेंट करता हूं मैं, तो आर से, तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से आर बना दिया, ये आर। अच्छा, इसका डायरेक्शन कुछ भी हो सकता है, ये डिपेंड कई फैक्टर्स पर करता है जो कि अभी मैं आपसे डिस्कस नहीं कर सकता। ठीक है, वो असल में डिपेंड करता है कि जैसे आप इस पर फोर्स ऐसे लगा रहे हैं, इस पर ऐसे लगा रहे हैं, तो इस आर का डायरेक्शन और ओरिएंटेशन और मैग्नीट्यूड सब चेंज हो जाता है। पर फिलहाल मान लीजिए गिवन सिचुएशन के लिए जो भी सिचुएशन दिखाई गई है, जो भी सिचुएशन दिखाई गई है उसके लिए मान लीजिए आर ऐसे आ रहा है। ठीक है, आर ऐसे आ रहा है। अब यहाँ पर जरा समझिए ध्यान से, ये आर ऐसे आया, प्लीज ध्यान से समझना।
ये आर ऐसे आया, ठीक, ये आर ऐसे आया। अब देखिए ये कॉन्टैक्ट फोर्स है, यहां पर मैं ये कह रहा हूं आर क्या है, total contact force, total contact force. तो कॉन्टैक्ट फोर्स क्या है, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है एट द कॉन्टैक्ट पॉइंट्स। तो कॉन्टैक्ट फोर्स क्या है, it is electromagnetic force, it is electromagnetic force at the contact points. एकदम क्लियर है, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पे <clears throat> ये जो सरफेस यहाँ पे टच कर रहे हैं दोनों, अब यहाँ पे एक टेंजेंट ड्रॉ कर दीजिए, तो लेट ये आ गई टेंजेंट, ये क्या आ गई टेंजेंट, तो ये क्या है tangent <clears throat> at the contact sir points या कॉन्टैक्ट सरफेस कह दो, बात एक ही है, tangent at the contact surface. अब देखिए, अब यहाँ पे एक नॉर्मल भी होगा, तो ये नॉर्मल ड्रॉ कर दीजिए, ये नॉर्मल, ये क्या है normal at the contact surface, normal at the contact surface. ये कॉन्टैक्ट सरफेस पे क्या है, नॉर्मल है। इतनी बातें क्लियर है। तो तीन बातें मैंने आपसे डिफाइन की कि इस पॉइंट पर दो सरफेस के बीच में कांटेक्ट हुआ तो उसके अलोंग एक कॉन्टैक्ट फोर्स लगा। ये तो एक्शन रिएक्शन पेयर है, हमेशा आपको बता चुके हैं कि अगर ये एक्शन तो ये इसका रिएक्शन, ठीक, ये यहाँ पर ये एक्शन तो ये रिएक्शन, दोनों के मैग्नीट्यूड बराबर होंगे। ये है मान लो सरफेस एस वन, ये सरफेस है क्या एस टू, तो ये जो आर है ये क्या है बताइए, by S two on S one. ये सब चीजें by S one S two, ये सब चीजें भी अभी आपको बहुत डिटेल क्लियर होंगी, पर फिलहाल शुरुआत में जैसे लिख रहा हूं जैसे लिखते चलो। ये है by S one on S two, ठीक है, इतनी सी बात आपको क्लियर है, ठीक है। अब आइए जरा इधर, अब देखिए, अब इस कॉन्टैक्ट फोर्स की, ये था कॉमन टेंजेंट, कॉमन टेंजेंट। अब ये देखिए जरा ध्यान से सुनिए, ये नॉर्मल था, ये था कॉमन नॉर्मल, और जो रिएक्ट कॉन्टैक्ट फोर्स था वो ये था, इधर आर इधर आर, ठीक है, आराम से देख लीजिए। मान लीजिए ये इस नॉर्मल से एंगल थीटा बना रहा है, एंगल हमेशा नॉर्मल से ही लेते हैं, ये याद रखना। मतलब कॉन्टैक्ट फोर्स का जो एंगल होता है वो हमेशा कहां से मेजर होता है, नॉर्मल से। तो मैं लिख देता हूं यहां पर angle of total contact force Total contact force is always, always measured from the normal, हमेशा नॉर्मल से ही मेजर होगा। अब देखिए इस कॉन्टैक्ट फोर्स के दो कंपोनेंट हो जाएंगे, एक हो जाएगा आर कॉस थीटा और एक हो जाएगा आर साइन थीटा। अब बात आपको समझ में आ गई। तो कॉन्टैक्ट फोर्स के मैंने दो कंपोनेंट कर दिए, एक तो अलोंग द नॉर्मल और एक अलोंग द टेंजेंट। इसको हटाऊंगा, इतना समझा दिया यहाँ पर, उस वही चीज काम किया। स्क्रीनशॉट लेते चलो या नोट्स बनाते चलो, जैसे भी कर लो, बात समझिए। कॉन्टैक्ट फोर्स के मैंने दो कंपोनेंट कर दिए, एक अलोंग द नॉर्मल और एक अलोंग द टेंजेंट, ठीक। तो ये जो अब देखिए कंपोनेंट, या यह लिख देता हूं सीधे आर कॉस थीटा, ये क्या है, ये component of contact force along the normal, और इसी का नाम होता है यार normal reaction. This is called normal reaction, ठीक। अभी समझाऊंगा डिटेल। और एन से रिप्रेजेंट होता है, this is called normal reaction and N से रिप्रेजेंट होता है। तो बताइए अभी तक के ज्ञान के हिसाब से what is the normal reaction? It is the, it is the perpendicular component of total contact force is called normal reaction. और ये आर साइन थीटा होता है जो कॉन्टैक्ट फोर्स का कंपोनेंट होता है अलोंग द टेंजेंट, इसको कहते हैं frictional force, R sine theta. ये बेसिकली क्या है, ये है component of contact force along the tangent, along the tangent, और इसका नाम होता है, आगे चल के डिटेल पढ़ाएंगे, frictional force. This is called frictional force. तो यहाँ पर दो फोर्स मैंने इंट्रोड्यूस कर दिए, लेकिन फिलहाल मैं ना ही आपको कॉन्टैक्ट फोर्स के डिटेल बताने जा रहा हूँ, ना ही फ्रिक्शनल फोर्स के डिटेल्स बताने जा रहा हूँ। मैं फिलहाल आपको पढ़ाऊंगा normal reaction डिटेल में, क्योंकि मुझे अभी इसी की आवश्यकता है, इतना उतारिए। फिर मैं रिपीट कर देता हूँ। असल में जहाँ पर कॉन्टैक्ट होता है तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बॉन्डिंग की वजह से वहाँ पर क्या जनरेट होता है, कॉन्टैक्ट फोर्स। उस कॉन्टैक्ट फोर्स का एक कंपोनेंट अलोंग द नॉर्मल और एक कंपोनेंट अलोंग द टेंजेंट। जो अलोंग द नॉर्मल वाला कंपोनेंट होता है उसका नाम क्या होता है, normal reaction. Along the tangent वाले कंपोनेंट का नाम क्या होता है, फ्रिक्शनल फोर्स। तो बेसिकली यहाँ पे तीन कॉन्सेप्ट एक साथ आते हैं, पर ये तीनों कॉन्सेप्ट फिर मैं आपको पढ़ाऊंगा जब मैं फ्रिक्शन बताऊंगा, वहां पर इसकी अहमियत ज़्यादा होती है यार, अभी इतनी अहमियत नहीं है। अभी मैं केवल normal reaction पर फोकस करने वाला हूँ। इतना पॉज करके उतारिए, स्क्रीनशॉट ले लो आराम से।
इतना स्क्रीनशॉट ले लीजिए आराम से, ठीक है, हटाएँ सब बातें। चलिए फिर देख, फिर समझ लीजिए जरा, जैसे कोई भी सरफेस दो कांटेक्ट में, जैसे ये सरफेस है, आराम से देख लीजिए। अब आपको ये समझ में आ गया, जैसे यहाँ पे कोई भी सरफेस रखा हुआ है, ये कोई भी सरफेस, कैसा भी सरफेस है, यहाँ पे हुआ कांटेक्ट। अब मान लीजिए इन दोनों के बीच में ये आ गया टोटल, वो कहीं भी हो सकता है, डायरेक्शन ध्यान रखना। ये मान लीजिए आर कॉन्टैक्ट फोर्स, ये आर। अब देखो हम आर को ऐसे दिखाते हैं, अगर हम इन दोनों को थोड़ा सा सेपरेट करके बनाए ना, तो सेपरेट करके बनाएँगे तो ये सरफेस देखिए ऐसे होगा और ये जो सरफेस है ये कुछ ऐसे होगा, ठीक है। तो ये जो कॉन्टैक्ट पॉइंट था यहाँ पर ये और यहाँ पर ये, ध्यान से सुनना, ये कॉन्टैक्ट पॉइंट सरफेस वाला यहाँ बना लिया तो ये इस पर ऐसे लगा, देखिए ये ऐसे, ठीक है। वही एक्शन का रिएक्शन, ये एक्शन हुआ, मतलब इस सरफेस ने इस सरफेस को पुश किया तो इसने इसको भी पुश किया, ये आर, ठीक। तो ये मान लीजिए कोई भी ऑब्जेक्ट कह देता हूं मैं, जिसको मैं ए नाम दे देता हूं, इसको सरफेस बी कह देता हूं, तो ये क्या है बाई, भाई ये जो आर होगा खुद बताइए, इसने इसको प्रेस किया होगा ना, तो बाई ए ऑन बी, और ये क्या है by A by B on A, ठीक है। ये एक्शन तो ये रिएक्शन दोनों सेम लाइन के अलॉन्ग लग रहे हैं। न्यूटन का थर्ड लॉ, थर्ड लॉ आपके जीवन में प्रवेश कर चुका है। दोनों एक ही लाइन के अलॉन्ग लगते हैं, दोनों के मैग्नीट्यूड बराबर होते हैं, अलग अलग बॉडी पे लगते हैं। ये सारी बातें आपसे हो चुकी हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे होगा एक कॉमन नॉर्मल होगा, तो लेट ये नॉर्मल मैंने ये ड्रॉ कर दिया, ठीक, नॉर्मल, और ये होगा इसका टेंजेंट, ये होगा इसका टेंजेंट। इसी तरीके से यहाँ पे बना लीजिए, ये होगा नॉर्मल और ये होगा टेंजेंट, ठीक। तो एंगल मैंने बता दिया हमेशा कहाँ से मेजर होना है, नॉर्मल से, तो ये थीटा, तो इसका ये कंपोनेंट क्या होगा बताइए, आर कॉस थीटा, और इसी को क्या कहेंगे, normal reaction. क्या कहेंगे, normal reaction, ठीक है। नाम से ही क्लियर है, normal reaction मतलब अलोंग द नॉर्मल. और ये जो कंपोनेंट होगा प्यारे बच्चों, ये कंपोनेंट ये होगा फ्रिक्शनल फोर्स, फ्रिक्शनल फोर्स, और ये कितना होगा बताइए, आर साइन थीटा। ये मैंने इंट्रोड्यूस किया आपको, ठीक, frictional force R sine theta, ठीक है।
इतना उतार लीजिए। तो बताइए normal reaction फाइनली क्या डिफाइन हो गया? तो ये असल में आ गया, अगर डिफाइन करना हो कि जहां पर कांटेक्ट होता है वहां पर पहले जन्म होता है कॉन्टैक्ट फोर्स का। कॉन्टैक्ट फोर्स का वो कंपोनेंट जो perpendicular to the contact surface होता है, that is called normal reaction. ठीक, चलिए देखिए मैंने लिख दिया है सब, इसको समझाता हूँ। देखिए normal reaction को मैंने लिखा है इसलिए आपके लिए टाइम ना के लो। देखिए whenever two surfaces are in contact, जब भी दो सरफेसेस कॉन्टैक्ट में होते हैं, एंड दे प्रेस और पुश ईच अदर, वो जब प्रेस और पुश एक दूसरे को करते हैं, ठीक, the component of contact force perpendicular to the surface is called normal reaction. क्या सब एकदम समझा दिया? तो कॉन्टैक्ट फोर्स का कौन सा कंपोनेंट जो सरफेस के परपेंडिकुलर होता है उसी का नाम क्या है बताइए? Normal reaction. ठीक है, उसी का नाम क्या है? Normal reaction. Okay, and component along the surface is called frictional force. इसको भी मैंने आपको इंट्रोड्यूस कर दिया, एफ से डिनोट करते हैं। ठीक, एक और खास पॉइंट है जो मैं समझाता हूं। Normal reaction is a secondary force and it act at the contact surface only when some primary force और external agent external agent press the contact surface. इसका मतलब समझिए, देखिए एक होता है प्राइमरी फोर्स, ध्यान से सुनना, एक होता है सेकेंडरी फोर्स। ये दोनों आपस में रिलेटिव टर्म है, ठीक है, रिलेटिव टर्म, रिलेटिव टर्म है, पहले ध्यान से सुन लीजिए, रिलेटिव टर्म है मतलब एज सच आप प्राइमरी फोर्स किसी को नहीं डिफाइन करते। देखिए एक किसी घटना के होने की वजह से दूसरी घटना होती है, तो जो घटना होने की वजह से दूसरी घटना हुई तो इन्हीं में से नामकरण किया जाता है प्राइमरी और सेकेंडरी का। तो प्राइमरी वो होती है जिसकी वजह से घटना शुरू हुई, और जो घटने की वजह शुरू होने की वजह से जो रिएक्शन आया उसको सेकेंडरी फोर्स कहते हैं। जैसे उदाहरण के लिए, जैसे ये हाथ यहाँ रखा था, इसको तो कोई मतलब नहीं, ये आके जड़ा तो ये प्राइमरी थप्पड़ है या प्राइमरी चोट है, और जो इसमें लगी वो सेकेंडरी चोट है। दूसरा उदाहरण देख लीजिए कि अगर चलती हुई गाड़ी किसी पेड़ में टकराई तो गाड़ी जो पेड़ में टकराई वो प्राइमरी है, और जो पेड़ ने गाड़ी को तोड़ा वो सेकेंडरी है। ठीक है, तो ये प्राइमरी और सेकेंडरी होता है। तो प्राइमरी वो होता है जो स्टार्ट करता है चीजों को, सेकेंडरी रिएक्शन होता है हमेशा। तो देखिए जो normal reaction होता है, यहाँ पे एक बार और लिख लीजिए, normal reaction, या मैं ऐसे कह सकता हूं जो कॉन्टैक्ट फोर्स होता है ये एक सेकेंडरी फोर्स होता है। कॉन्टैक्ट फोर्स, कॉन्टैक्ट फोर्स, बहुत अच्छा पॉइंट लिख रहा हूं, एंड इट्स कंपोनेंट्स, दोनों ही component, normal reaction and frictional force, contact force and its component are secondary forces. यार दोनों ही सेकेंडरी होते हैं, मतलब जब तक कोई प्राइमरी फोर्स पिक्चर में आके, या कहने का मतलब यह है कि देखिए अभी मैं उदाहरण देता हूं, अभी आपको बहुत अच्छा क्लियर होगा। देखिए इतना पॉज करके उतारिए। तो पहले तो इतना याद करो कि चाहे कॉन्टैक्ट फोर्स हो, चाहे फ्रिक्शनल फोर्स हो, चाहे normal reaction हो, ये सब कैसे हैं, सेकेंडरी हैं। मतलब पिक्चर में तब आएंगे जब कोई प्राइमरी फोर्स इनको लगाएगा, अगर नहीं लगाएगा तो नहीं आएंगे पिक्चर में, ठीक है। जैसे मैं आपको डिटेल समझाता हूं इसको, इतना उतार लीजिए। जैसे देखिए अभी समझाते हैं, अभी समझाते हैं आपको। जैसे देखिए अभी समझ में आ जाएगा। देखिए जैसे ये ब्लॉक मैंने यहाँ पे सरफेस पर रखा, ठीक है, ये सरफेस पे मैंने रखा इस पे। तो अब आपको पता है ग्रेविटी यहां पर आएगा mg, और मान लो रफ सरफेस है ये, रफ सरफेस, ठीक है, और ये मूव नहीं कर रहा, रेस्ट पर है, आराम से समझ लो, ठीक है। तो अब देखिए mg, अब यहाँ पे अब एक कॉन्टैक्ट फोर्स आएगा, मान लो इसको खींच भी रहा है ऐसे करके, तो जहां पे कॉन्टैक्ट फोर्स आएगा, जैसे कॉन्टैक्ट फोर्स को कहीं भी मान लो आप इधर मान लेते हैं, चलिए ये कॉन्टैक्ट फोर्स आया यहाँ, ठीक है। तो कॉन्टैक्ट फोर्स के दो कंपोनेंट होंगे, एक होगा normal reaction, क्या होगा, एंगल हमेशा यहां से नापना होता है आर कॉस थीटा, इसको एन कहूंगा, और एक कंपोनेंट इधर होगा आर साइन थीटा, जिसको मैं क्या कहूंगा, एफ कहूंगा। तो अगर मैं एफ को बढ़ा दूं या इसके मास को बढ़ा दूं तो यार इन कंपोनेंट की वैल्यू चेंज हो जाएगी, इवन are की वैल्यू चेंज हो जाएगी। और इनको अगर मैं कम कर दूं तो एक तरह से यहां पर जो एफ और एम जी ये कैसे फोर्स है, प्राइमरी है। F and M G are primary forces, ये मैं आपको बताना चाह रहा हूं यार, ये प्राइमरी फोर्सेज हैं, ठीक है। और यहां पर जो आर है ये कैसा है, सेकेंडरी फोर्स है, ये सेकेंडरी फोर्स है। अभी और बेहतर समझ में आएगा एग्जांपल से देखना, ये सेकेंडरी फोर्स है, ठीक है। जब ये सेकेंडरी है तो ये भी कैसा हो गया, सेकेंडरी हो गया, और ये भी कैसा हो गया, सेकेंडरी हो गया। तो हम ये कहते हैं कि जो कॉन्टैक्ट फोर्स होता है एज सच वो कैसा फोर्स है, सेकेंडरी फोर्स है, ठीक है। अभी आपको एकदम चीजें क्लियर होंगी, इतना उतार लीजिए आप, ठीक है, इतना उतार लीजिए आप, ठीक है। तो अभी मैं केवल normal reaction पर फोकस करने जा रहा हूं, ठीक है। तो normal reaction के ऊपर केवल फोकस करूंगा, चलिए केवल normal reaction पर फोकस कर रहा हूं। तो आइए normal reaction, केवल normal reaction पर फोकस कर रहा हूं। पहला पॉइंट, normal reaction क्या है बताइए, कॉन्टैक्ट फोर्स का सरफेस के परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट क्या कहलाता है, normal reaction. तो it is the perpendicular component of total contact force, ठीक है। तो टोटल कॉन्टैक्ट फोर्स का परपेंडिकुलर कंपोनेंट क्या कहलाता है? normal reaction, एन से डिनोट होता है। सेकंड पॉइंट, ये हमेशा सरफेस के किधर लगता है? परपेंडिकुलर लगता है। It is, it always act, it always act, it always act, चलिए लिख देता हूं, perpendicular to the tangent at the tangent at the contact surfaces. जो कॉन्टैक्ट सरफेस पर टेंजेंट आता है हमेशा उसके क्या लगता है? परपेंडिकुलर ही लगता है, ठीक है। इसका डायरेक्शन हमेशा परपेंडिकुलर होता है। तीसरा पॉइंट अभी मैं लिख देता हूं, समझाता हूं फिर। इट इज ऑलवेज, बहुत अच्छा पॉइंट है, ध्यान रखना, it is always pushing in nature, pushing in nature. ये हमेशा सरफेस को पुश करता है, ये कभी भी पुल नहीं करता है। देखिए पुल और पुश का मतलब मैं आपको समझा दूं, जरा समझ लीजिए। जैसे ये रस्सी मैंने अपने अंगूठे में बांध रखी है, ठीक है, तो अगर मैं इसको इस रस्सी से पुल करना चाहूँ तो पुल तो कर लूंगा, देखिए पुलिंग हो रही है, लेकिन पुश नहीं कर सकता, मतलब इससे मैं धक्का नहीं दे सकता, तो धागे का टेंशन पुश नहीं कर सकता, ठीक है। इसी तरीके से जैसे ये डंड, अगर ये, ये होता, अगर देखिए यहाँ पे मैंने पकड़ रखा है तो इससे मैं पुश भी कर सकता हूँ इसको, और अगर यहाँ बांध दूँ तो पुल भी कर सकता हूँ। तो पुल मतलब खींचना और पुश मतलब दबाना। तो normal reaction से पुल नहीं कर सकते, पुश कर सकते हमेशा। अभी आपको समझ में आ जाएगा, देखिए कैसे, ठीक है। जैसे यहीं पे समझा देता हूँ, इतना लिख लो, लिख लिया। जैसे देखिए, देखिए जैसे मैं सरफेस पे खड़ा हूँ, खुद ही सोच लीजिए, या ऐसे लो लीजिए, ये मैंने यहाँ पे रख लिया, इसको मैंने यहाँ पे रख लिया, तो बताइए ये मेरे हाथ को पुश कर रहा होगा ना, क्या अगर मैं इसको ऊपर खींचूं तो क्या मेरे हाथ के स, इसको स्किन को क्या ये पुल कर सकता है? नहीं कर सकता। तो normal reaction तो आ गया हुआ कॉन्टेक्ट सरफेस पर, पर इससे मैं पुल नहीं कर सकता, हमेशा क्या करता हूँ, पुश करता हूँ। अच्छा, जितने भी पुशिंग फोर्स होते हैं ध्यान रखना, जैसे कोई भी ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट, तो देखिए पुशिंग और पुलिंग की पहचान क्या होती है, अगर फोर्स इस कॉन्टेक्ट पॉइंट से इस डायरेक्शन में लगे एफ, तो ये तो यार होता है यार पुलिंग, पुलिंग फोर्स, ध्यान से देखना, बहुत अच्छा पॉइंट है। और अगर कोई फोर्स इस तरीके से लगे, उस पॉइंट की तरफ इसका एरो बने, तो इसको कहते हैं पुशिंग। क्या कहते हैं? पुशिंग। पुशिंग होता है हमेशा, ठीक। तो normal reaction हमेशा पुशिंग होता है, इसलिए इसका जो एरो होगा, इसका डायरेक्शन होगा, हमेशा जिस बॉडी पर लगता है उसकी तरफ ही होता है, उसे अवे नहीं होता है, ठीक है, ध्यान रखना। That is why, That is why direction, D I R N लिखता हूं मैं, direction of normal reaction, direction of normal reaction is always, is always towards the contact point. Contact point की तरफ होता है हमेशा इसका डायरेक्शन, हमेशा इसका डायरेक्शन कॉन्टैक्ट पॉइंट की तरफ होता है। तीन पॉइंट लिखिए। पहला, it is perpendicular component of, of total contact force, ये बात क्लियर हो गई। It always act perpendicular to the tangent at the contact surface, इसका डायरेक्शन हमेशा जो कॉमन टेंजेंट होती है उसके परपेंडिकुलर होता है, ठीक। तीसरा, ये हमेशा पुशिंग इन नेचर होता है, इसलिए इसका जो डायरेक्शन होता है एरो का हमेशा कॉन्टैक्ट पॉइंट की तरफ बनता है। और फोर्थ पॉइंट और मैं लिखना चाहूंगा वही खास है, it is secondary force, it is secondary force. ये चार पॉइंट normal reaction को लेके आप लोग दिमाग में सेट कर लो। normal reaction कभी भी प्राइमरी फोर्स नहीं होता है, हमेशा सेकेंडरी फोर्स होता है। पहले कोई प्राइमरी फोर्स पिक्चर में आएगा तब normal reaction जनरेट होता है। सारी चीजें आपको एग्जाम्पल से क्लियर होंगी, ठीक, सारी चीजें एग्जाम्पल से क्लियर होंगी। देखिए देखिए सारी चीजें एग्जाम्पल से क्लियर होंगी अब आपको। अब देखिए मैं केवल normal reaction पे फोकस कर रहा हूं, ध्यान रखना। जैसे एक सरफेस ये है और एक सरफेस यहाँ पर ये टच किया, फिर यहाँ पर जाके इसको ये टच किया, ध्यान से देखना, ये सरफेस है, ये सरफेस, ठीक। अब देखिए दो कॉन्टैक्ट पॉइंट है, एक कॉन्टैक्ट यहाँ हुआ, एक कॉन्टैक्ट यहाँ हुआ। तो अब normal reaction ही मुझे डिस्कस करना है, तो सबसे पहले यहाँ पे मैं ड्रॉ करूंगा कॉमन टेंजेंट, ये कॉमन टेंजेंट, और एक कॉमन टेंजेंट यहाँ बना दी मैंने ये। तो इस कॉमन टेंजेंट के परपेंडिकुलर ये आएगा, ये इस लोकेशन पर normal reaction आएगा, ये इस लोकेशन पर normal reaction आएगा। ऐसे ही यहाँ पर ये N2 का normal reaction यहाँ आएगा और ये N2 का normal reaction यहाँ आएगा। अगर दोनों को मैं सेपरेट करके बनाता हूं तो देखिए आपको एकदम सीन क्लियर हो जाएगा आखिर हो क्या रहा होगा। जैसे ये बनाया मैंने अलग करके और इसको बनाया हल्का सा ऐसे, तो देखिए इस कॉमन पॉइंट को मैंने दोनों पर बना दिया, यहां भी बना दिया और यहां बना दिया। ऐसे ही यहां पर जो टच हुआ था दोनों पर बना दिया, यहां बना दिया और यहां बना दिया। तो देखिए अब मैं ये जो S1 सरफेस है इसको मैं S2 कह रहा हूं, इसको मैं S1 कह रहा हूं, इसको मैं S2 कह रहा हूं। तो S1 पर normal reaction जितनी बातें बताई, एक तो हमेशा कॉमन टेंजेंट के परपेंडिकुलर होगा, तो यहाँ पर जो कॉमन टेंजेंट आएगा यहाँ भी होगा और यहाँ भी होगा, तो इसके परपेंडिकुलर देखिए ये आएगा, यहाँ पर भी टेंजेंट होगा, यहाँ भी टेंजेंट होगा, इसके परपेंडिकुलर ये आएगा, ये होगा N2 तो ये होगा N1। अब देखिए खुद बताइए एन वन एन टू दोनों क्या एस वन वाले सरफेस को पुश कर रहे हैं ना, मतलब कांटेक्ट पॉइंट पर जो पुशिंग नेचर है, देखिए उसको धक्का ही तो दे रहे हैं, ये पुल नहीं कर सकते, ये मेन पॉइंट था, ये पुल नहीं कर सकते, हमेशा क्या करेंगे, पुश करेंगे, इस पर फोकस कर लो, पुश करेंगे हमेशा, उस बॉडी के शेप को अंदर की तरफ दबाएंगे। जैसे दो बॉडी आप कांटेक्ट में ले लो, जैसे ये ले लो और ये ले लो, ये मेरा ले लो, आप इनको टच कराइए, ये इसको खींच नहीं सकते यार, हमेशा ही दबा सकते हैं एक दूसरे को, मतलब शेप को अंदर की तरफ दबाएंगे, कभी भी बाहर की तरफ नहीं खींच सकते हैं। जैसे धागा बांध के आप खींच लोगे, लेकिन normal reaction से केवल प्रेस कर सकते हो, कभी उसके वॉल्यूम को नहीं बढ़ा सकते आप, हमेशा प्रेस किया जा सकता है उससे। तो normal reaction हमेशा पुशिंग होता है। इसी तरीके से इसके ऊपर जो लग रहा होगा वो ऐसे लग रहा होगा एन वन। देखिए ये एन इसको भी पुश कर रहा है, वो तो थर्ड लॉ पढ़ा ही चुका हूं, एक्शन का रिएक्शन, ठीक। इसको भी क्या करेगा, पुश करेगा, कभी पुल नहीं कर सकते। तो normal reaction का जो बेसिक नेचर होता है वो पुशिंग होता है, इतना उतारिए, ठीक, हमेशा पुशिंग होता है। इस पॉइंट को ध्यान में दे लीजिए। अब आप, अब मैं कुछ डायग्राम बना रहा हूं, उनसे आपको normal reaction की फीलिंग और बेहतर होगी। हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर लगेगा, ये धीमे धीमे सब बातें आपको क्लियर हो जाएंगी। हटाएं, चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स दे रहे हैं। देखिए जैसे बॉल है, अब बताइए normal reaction बनाइए। तो देखिए normal reaction, अब ध्यान रखना आपको जितने भी क्वेश्चंस मिलेंगे तो दो सरफेस कांटेक्ट में मिलेंगे हर जगह, तो एक सरफेस की जानकारी आपको होती है और एक सरफेस की कई बार जानकारी नहीं होती है। तो देखो यहाँ पे दो सरफेस हैं, एक तो ये सरफेस है बॉल का, इधर बड़ा बना देता हूं, और एक ये सरफेस है, ठीक है। अब यार यहाँ पे कांटेक्ट हुआ है दोनों के बीच में, तो देखिए ये कांटेक्ट यहाँ का और ये कांटेक्ट यहाँ का, तो बताइए इन दोनों पर ये कांटेक्ट यहाँ है, तो बताइए इसके टेंजेंट ड्रॉ, इसके नॉर्मल ड्रॉ करना बड़ा आसान है, तो इसके नॉर्मल जो होगा वो उसके भी नॉर्मल होगा, कॉमन ही नॉर्मल होता है। तो normal reaction इस लाइन के अलोंग लगेगा, इस पे ये एन ऐसे लगेगा तो इस पे एन ऐसे ऐसे लगेगा। यहाँ पे जब आप दिखाएंगे तो ये ऐसे दिखाएंगे, यहाँ पे एन ऐसे और यहाँ पे एन ऐसे। तो ये जो एन है ये कौन सा है, ये सरफेस ने बॉल को पुश किया है, और ये वाला एन क्या है, बॉल ने सरफेस को पुश किया है। normal reaction का बेसिक नेचर पुशिंग ही होगा। तो ये क्या है बेटा, बाय द सरफेस, यार इसलिए न्यूटन का थर्ड नियम पढ़ा दिया था मैंने, by the surface on the ball, ठीक। और ये क्या है, by the ball on the surface. और हमेशा कैसा होगा यार, पुशिंग होगा। ये ये normal reaction सरफेस को पुश कर रहा है और ये normal reaction बॉल को पुश कर रहा है, यार पुल एक भी नहीं कर रहा है किसी को, ठीक है, पुल एक भी नहीं कर रहा है। normal reaction से केवल क्या होती है, पुशिंग होती है। बनाते जाओ डायग्राम।
डायग्राम बनाते जाइए, हटाएं, एग्जाम्पल दे रहे हैं आपको, एकदम चीजें क्लियर हो जाएंगी। जैसे देखिए एक ये सरफेस होता है, एक ये सरफेस होता। बहुत अच्छी अच्छी बातें अभी आपको थोड़ी देर में क्लियर हो जाएंगी सब। ये देखिए रॉड है, इस तरह से रखी हुई है। अब जहां जहां कॉन्टैक्ट सरफेस है वहां वहां पे normal reaction सबसे पहले लगाने की आदत डालो। एक तो देखिए यहाँ पे कॉन्टैक्ट हुआ और एक यहाँ पे कॉन्टैक्ट हुआ है। अब आपको normal reaction का डायरेक्शन दिखाना होगा। अच्छा ग्रेविटी अब तक आता है तो ग्रेविटी तो तुरंत बना दोगे, वो तो नीचे लगता है हमेशा, ये बना दिया। अब देखिए यहाँ पर मैंने जितने साल पढ़ाया है सब बच्चे कंफ्यूज करते हैं, यहाँ पर भी कंफ्यूज करते हैं। बच्चों को कंफ्यूजन ये आता है कि सर normal reaction draw किधर करें। अब मेरी बात सुन लो, यहाँ पे यार आपके पास दो ही सरफेस तो हैं, ध्यान से सुनना। एक ये सरफेस है, यार एक बार में देखो इतनी अच्छी बात बोलूंगा कि कभी कंफ्यूजन नहीं आएगा। हाँ कंफ्यूजन उन्हीं को आएगा जो मेरी बात को एक बार में नहीं सुनेंगे, पर क्योंकि ऑनलाइन पढ़ा रहा हूं तो दो बार बोल दूंगा, तीसरी बार तो नहीं बोलने जा रहा हूं। और ये रॉड है यहाँ पर, थोड़ा सेपरेट करके बनाई मैंने जानबूझ के, ठीक है। ये है। अब देखिए कांटेक्ट यहाँ था और ये है, कांटेक्ट यहाँ था और यहाँ है। अब मैंने पहले ही कहा था कि अब आपको दो पॉइंट पता होते हैं जहाँ कांटेक्ट होता है, तो एक पॉइंट इस सरफेस पर है और एक इस सरफेस पर है। तो जो कोना होता है, कोना, कोना, कुन्ना कह लो इसको, यार कोने पे टेंजेंट आप डिफाइन नहीं कर सकते, लेकिन इस सरफेस पे तो डिफाइन कर सकते हो। यार जो normal reaction होगा वो लगेगा तो अलोंग द कॉमन टेंजेंट ही ना, एक ही टेंजेंट के अलोंग तो लगेगा, दो टेंजेंट थोड़ी होते हैं एक पॉइंट पर, टेंजेंट तो एक ही होता है। हाँ यहां से टेंजेंट की खबर नहीं है, यहां से खबर है। तो यार देखो ये आएगा normal reaction, देखो ये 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 आएगा, ऐसे ही यहां पर ये आएगा, देखो ये ये ये। अब उसी को यहां पे बना दो तो देखो ये और ये खत्म। यहां पे मान लो वो क्या लग गया, एन वन लग गया, और यहां पे क्या लग गया, एन टू लग गया। ये बस इस इतनी कहानी है, इतनी कहानी है। तो ये normal reaction देखो यहाँ पे जो लगा हुआ वो एन टू ऐसे लगा हुआ, इस पे यहाँ पे एन टू ऐसे लगा हुआ, यहाँ पे एन वन ऐसे लगा हुआ, यहाँ पे एन वन ऐसे लगा हुआ। अब देखिए पुशिंग, ये normal reaction इस सरफेस को पुश कर रहा है, ये normal reaction इसको पुश कर रहा है, पुल तो कर नहीं रहा है भाई। पुल करता तो सरफेस ऊपर ऊपर मोड़ता ना, या फोर्स का डायरेक्शन ऊपर की तरफ होता ना। इसको भी देखिए पुश कर रहा है, पुल करता तो इधर लगता, पर पुश करता है। और आपको पता ही है normal reaction का जो बेसिक नेचर होता है वो कैसा होता है, पुशिंग इन नेचर होता है, हमेशा पुशिंग इन नेचर होता है, ठीक है। हमेशा कैसा होता है, पुशिंग इन नेचर ही होता है।
हमेशा कैसा होता है, पुशिंग इन नेचर होता है। ओके, उतार लीजिए इतना। अब देखिए बगल में एक एग्जांपल और देता हूं मैं आपको। जैसे मान लो यही ऐसे होता, जैसे ये होता, ये होता, आराम आराम से देख लीजिए यार, ये होता, ठीक है। ये रॉड इस तरीके से यहां पे आराम कर रही है, ठीक है, ये रॉड ऐसे आराम कर रही है। अब मुझे normal reaction डिस्कस करना है, जरा देखिए आराम से देखिए, शुरुआत से एक चीजें क्लियर हो जाए। अब यहां पे देखिए कांटेक्ट हुआ है और कांटेक्ट यहां हुआ है। अब दोनों को चलो मैं अलग अलग बना देता हूं। ये देखिए, ये बना दिया। ध्यान से सुनना, अब मैं फिर कहना, मैं एक बात लिख देता हूं, कॉर्नर, देखिए यार मैं एक बात लिख देता हूं पहले, कॉर्नर पर टेंजेंट डिफाइन नहीं होता है। कॉर्नर पर टेंजेंट डिफाइन नहीं होता है। असल में क्या होता है, कॉर्नर पर इनफाइनाइट टेंजेंट ड्रॉ किए जा सकते हैं। कोई भी कोना ले लो, जैसे ये कोना ले लो, यहाँ पे ये भी टेंजेंट है, ये भी सब टेंजेंट होते हैं। तो एक कोने पर इनफाइनाइट टेंजेंट डिफाइन किए जा सकते हैं, इसलिए हम कहते हैं कि कॉर्नर पर टेंजेंट डिफाइन नहीं होता है। तो देखिए अब यहाँ पर ध्यान से सुनना, एक बार समझ में आ रहा है, दूसरी बार बता रहा हूं। तो अब यहां पर देखिए इसका कोना इसके सरफेस से टच हुआ है और यहां पर ये कोना और ये सरफेस है। तो टेंजेंट कोने पे ही तो नहीं डिफाइन है, सरफेस पे तो डिफाइन है। और normal reaction तो सरफेस या कोना जो भी कॉमन टेंजेंट मिलेगा उसके परपेंडिकुलर ही तो लगेगा। तो देखिए यहां पर टेंजेंट जो भी हो परपेंड, इसके तो परपेंडिकुलर पता इधर, तो इधर ये ऐसे आ जाएगा, ऐसे ही इसके परपेंडिकुलर पता ये, तो इसके परपेंडिकुलर ये, तो यहां पर भी यही होगा परपेंडिकुलर। ये फंडे की बात है। तो normal reaction यहां पर मान लीजिए एन वन, तो यहां पर रिएक्शन इसका एन वन, ऐसे ही यहां पर ये एन टू, तो यहां पर इसका reaction एन टू।
तो देखिए दोनों पुशिंग है, ये normal reaction इस कोने को पुश कर रहा है, ये एन टू इस सरफेस को पुश कर रहा है, ये एन टू इसको पुश कर रहा है, ये एन टू एन वन इसको पुश कर रहा है, ठीक। तो ये क्या है, एक बार और लिख देता हूं, by the surface on the कोना या कॉर्नर। ये क्या है, बाय द कोना, बाय द कोना, कोना उसी को कह रहा हूं, ठीक है, कोना ऑन द रॉड। ये क्या है, by the rod on the कोना। ये क्या है, बाय द रॉड या by the कोना on the surface, by the कोना ऑन द सरफेस। ये सब यार याद करते चलो, ठीक है, या सॉरी समझते चलो, बहुत आसान आसान बात है। यही काम यहाँ पे लग जाएगा। तो normal reaction देखो, यहाँ पे कॉमन सरफेस, ये यहाँ पे कॉमन सरफेस रॉड, तो ये आएगा, तो यहाँ पे ये एन वन इस तरीके से, यहाँ पर ये एन टू इस तरीके से, फंडे क्लियर होने लगे, इस तरीके से आएगा। बाद बाकी जो एम जी होगा वो तो इसके सेंटर मास पे लग ही रहा होगा। अब धीमे धीमे आने लग गया होगा अब आपको, ठीक है, अभी और बेहतर तरीके से आएगा, इतना जरा समझिए, ठीक है, हटाएं। चलिए, बहुत बेहतरीन तरीके से क्लियर हो रही हैं चीज़ें, तो मैं क्या, मुझे भी समझ में आने लग गई। देखिए जैसे, और देखिए एग्जाम्पल, एक जरा कंसेप्ट लिखिए, the normal of a spherical body, spherical body always, always passes through, always passes through the center। ठीक है, एक स्फेरिकल बॉडी का नॉर्मल हमेशा सेंटर से पास करता है, सबको पता होता है। जैसे ये कोई स्फेरिकल बॉडी है, आप कहीं भी टेंजेंट ले लो, कहीं भी टेंजेंट, जो इस पर नॉर्मल होगा वो इस सेंटर ओ से ही पास करेगा, सेंटर ओ से पास करेगा। ये जो नॉर्मल होगा सेंटर ओ से पास करेगा, ये सेंटर है, ये नॉर्मल हमेशा सेंटर से पास करते हैं यार। ये, ये इसकी ज्योमेट्रिकल प्रॉपर्टी होती है किसी भी स्फेरिकल बॉडी की। तो किसी भी स्फेरिकल बॉडी का जो नॉर्मल होता है वो हमेशा सेंटर से पास करता है। ये बेहतरीन पॉइंट है, ये physics के कई क्वेश्चंस में यूज होना होता है, इतना लिख लीजिए इसको, ठीक है, लिख लिया, पॉज करके उतारिए। चलिए अब देखिए, जैसे मैंने एक बॉडी ये ली, ये मैंने एक बॉडी ली, ये लिया मैंने, ठीक है, दो सरफेस के बीच में इसको फांस दिया। अब यहाँ पर कोई कंफ्यूजन नहीं आना चाहिए, normal reaction बनाना आपको। तो देखिए इस कोन, इस पॉइंट, कॉन्टैक्ट पॉइंट पे normal reaction लगेगा और यहाँ पर normal reaction लगेगा। जहां जहां भी normal reaction लगेगा वो हमेशा इस स्फेरिकल बॉडी के सेंटर से पास करेगा। तो इस सेंटर से पास होते हुए लाइन आप खींच दिए तो ये लाइन आएगी, देखो ऐसे, मुझसे गलत बन गई थोड़ी सी, ये इसको आगे एक्सटेंड कर दो, ये सब कॉन्सेप्ट है। ऐसे ही यहाँ पर जो आएगी लाइन वो सेंटर से ये पास करेगी, ठीक। तो यहाँ से जो normal reaction लगेगा वो एन वन ऐसे लगेगा, यहाँ पे जो लगेगा एन टू ऐसे लगेगा, इस एक्शन का reaction इस पे ऐसे लगेगा, ठीक, इस एक्शन का reaction इस पे ऐसे लगेगा। कितना आसान है देखिए। और एम जी तो भैया अपना लगी रहा होगा हमेशा अर्थ के सेंटर की तरफ। इस तरीके से इस पे फोर्सेज लगेंगे। और जब आप इसको अकेला बनाओगे थोड़ा सेपरेट करके, तो आपको इसके ऊपर जो फोर्सेज दिखाने पड़ेंगे, आगे चल के मैं इसी को एफ बी डी कहूंगा, ठीक है। तो देखिए अभी तो धीमे धीमे आदत डाल रहा हूं। तो यहाँ पे ये कॉन्टैक्ट पॉइंट है ए, यहाँ पे इस कॉन्टैक्ट पॉइंट को कह रहा हूँ बी, तो यहाँ पे बना लीजिए इस कॉन्टैक्ट पॉइंट को ए को, इस कॉन्टैक्ट पॉइंट को आप यहाँ बना लीजिए बी को। तो अब देखिए एम जी तो इसके सेंटर पे ये लगा, अभी से आदत डाल लो, और normal reaction देखो ऐसे ये लगा यहाँ से, कौन सा एन वन, ये हाँ पास करेगा सेंटर से, डॉट डॉट में बढ़ा दिया, ऐसे ये, ये यहाँ पर आएगा ये एन टू, ठीक इस तरीके से। और जब इसका बनाओगे सरफेस कोने का, ये कोना ये होगा और एक कोना ये होगा, एकदम समझ में आ रहा होगा। तो इस कोने पे जैसे वहां लग रहा था ये ऐसे ही लगेगा एन वन, ये जैसे यहां लग रहा था ऐसे ही लगेगा एन टू। ध्यान से देखिए, normal reaction पुशिंग, ये एन वन इसको पुश कर रहा है, इसको भी पुश कर रहा है, कभी पुलिंग नहीं होता। ये एन टू इसको पुश कर रहा है, इसको भी पुश कर रहा है, कभी भी पुलिंग नहीं होता। normal reaction हमेशा पुशिंग इन नेचर होता है, इसलिए कॉन्टैक्ट पॉइंट से हमेशा बॉडी की तरफ लगता है, कभी भी बॉडी से अवे नहीं लगता है। ये दिमाग में सेट हो जाना चाहिए आप लोगों के। उतारिए और एग्जांपल देता हूं, हटाएं, चलिए। जैसे देखिए ये सरफेस होता, ये सरफेस होता, ये सरफेस होता, ठीक है। चलिए तीनों पे, तीनों ही बहुत हैं। अब मान लो किसी भी तरीके से मैंने एक यहाँ पे इस बॉल को रख रखा है, यहाँ पे ये फांस रखा है बॉल को, ठीक है, यहाँ पे ये रख रखा है, सभी जगह normal reaction आसानी से बता दोगे। अब ये जो सरफेस है ये पता है, तो इस देखो इसके परपेंडिकुलर देखो ये, इसके परपेंडिकुलर देखिए ये, इसके परपेंडिकुलर ये, इसके परपेंडिकुलर ये, ये सरफेस तो पता था, इस पे सबके परपेंडिकुलर लिख दो, ये एन वन, ठीक, ये एन वन, ये यहाँ पे एन टू, ये एन टू, ये यहाँ पे एन थ्री, यहाँ पे ये एन थ्री, यहाँ पे ये एन फोर, यहाँ पे ये एन फोर। फंडा क्लियर हुआ? बाद बाकी ग्रेविटी तो क्लियर है, वो हमेशा सेंटर ऑफ मास पे लगता है, कहीं भी ले लो, ये ग्रेविटी क्लियर है, सेंटर ऑफ मास पे लगता है, ग्रेविटी क्लियर है, सेंटर ऑफ मास पे लगता है, ठीक है। normal reaction हमेशा कॉन्टैक्ट सरफेस के परपेंडिकुलर लगा के आगे बढ़िए आप, ठीक है। पॉज करके उतारिए और एग्जांपल दे रहे हैं, देखिए ये होता है जैसे, जैसे ये बॉडी है कोई, ठीक है, ये बॉडी है। अब देखिए एक कांटेक्ट यहाँ हुआ है, एक कांटेक्ट यहाँ हुआ है, एक कांटेक्ट ये हुआ है। अच्छा ग्रेविटी तो पता ही है कि हमेशा नीचे की तरफ लग रहा होगा। तो अब यहाँ पे जो एक ये सरफेस तो पता है ना, जो सरफेस पता है उसी देखो कोने का नहीं पता है लेकिन ये सरफेस तो पता है, तो इसी के परपेंडिकुलर आप ड्रॉ कर दो ना, देखो ये एन वन, तो यहाँ पे एन वन का normal reaction आएगा, ठीक। ऐसे ये तो पता है ना, ये तो पता है ना, तो यहाँ पे इसके, इसके परपेंडिकुलर ये ड्रॉ कर दीजिए आप, ये, ये एन टू, क्लियर हुआ। ऐसे ये तो पता है ना, तो इसके परपेंडिकुलर एन थ्री ये ड्रॉ कर दीजिए, इस तरीके से आप ड्रॉ कर दीजिए, ठीक। तो ये normal reactions ड्रॉ हो जाएंगे। अगर अकेली बॉडी को बाहर निकाल के लाओगे तो आप इसको ऐसे बनाओगे, केवल बॉडी के ऊपर लगने वाले फोर्सेस को देखोगे तो देखिए इस कोने पे ये ऐसे लगा है, तो ये यहाँ पे ये normal reaction देखो ऐसे लगेगा एन वन, पुशिंग पुश कर रहा है। देखिए ये जो normal reaction है देखो ये ऐसे लगेगा, ये एन थ्री, ये normal reaction ऊपर वाला आएगा, ये नहीं, नहीं आएगा, क्योंकि ये तो इस ब्लॉक ने सरफेस को पुश किया है और सरफेस ने बॉडी पर ये लगाया है या ब्लॉक पर एन टू ऊपर वाला लगाया है, तो यहाँ पर ये ऐसे करके लगाया जाएगा। और बाद बाकी ग्रेविटी तो सब जानते ही हैं। तो normal reaction हमेशा पुशिंग इन नेचर होता है। आगे चल के मैं इसी को बनाऊंगा फ्री बॉडी डायग्राम, पर अभी से, अभी से आप लोगों को चीजों की आदत डालना चाहता हूं, ठीक है। हटाएं, ले लो स्क्रीनशॉट। एक बात और जरा नोट करके लिख लो, जैसे मान लो ब्लॉक रखा हुआ है, तो देखिए यहाँ पे हर पॉइंट पे, यहाँ जितने पॉइंट है सब पे कांटेक्ट है, तो जो normal reaction होता है सभी पॉइंट पे लगता है, सभी पॉइंट पर, सभी पॉइंट पर। मैंने दस पांच बना लिए, सभी पॉइंट पे लगता है ये, ये समझ रहे हो, सभी पॉइंट पर। पर इन सब, ये सब के सब एन वाई ऊपर वाले हैं और ये सब एन वाई नीचे वाले हैं। पर जब हम बॉडी में दिखाते हैं इनको ज्यादातर है तो ये दिखा देंगे, इन सब के रिजल्टेंट को एक पॉइंट पे दिखा देते हैं, एक पॉइंट पे, ध्यान रखना, ये एक पॉइंट पे ऐसे एक पॉइंट पे दिखा देते हैं इस तरीके से, ठीक है। हाँ, टॉर्क वगैरह का कंसेप्ट जब तक नहीं पढ़ते हैं तब तक हम इसको सेंटर ऑफ मास वाले पॉइंट से पास करा देते हैं, जब तक सीएम से पास करा देते हैं। जब टॉर्क आ जाएगा तो normal reaction का पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन भी चेंज होता है, पर वो आएगा टॉपलिंग में या नॉर्मल रोटेशनल मैकेनिक्स में जाके ये सब चीज़ें आती हैं, अभी नहीं आएंगी। अभी तो हर क्वेश्चन में हम normal reaction को कहाँ से पास करा देते हैं, सेंटर ऑफ मास से पास करा देते हैं। दिमाग में जरा सेट करना है इस बात को, ठीक है, ठीक है। चलिए एक आध कंसेप्चुअल क्वेश्चन समझाता हूं, देखिए जरा, देखिए बहुत ही अच्छा सवाल है, काफी कंफ्यूजन में आता है बच्चों को, जरा समझिए क्या है। If there is contact between two bodies, अगर मान लीजिए दो बॉडीज के बीच में कॉन्टैक्ट है तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है, बहुत ध्यान से सुनना, तो क्या normal reaction लगेगा? तो पहले तो मेरा आंसर है कि मैं तो कंफ्यूजन में आ गया, तो जो पढ़ा है उसके हिसाब से तो लगेगा, लेकिन अगर और अच्छे से जाओ तो मैंने ये भी कहा था कि ये सेकेंडरी फोर्स है, भले ही कांटेक्ट हो तो क्या हुआ, अगर कोई प्राइमरी फोर्स पिक्चर में नहीं आएगा तो ये नहीं लगेगा। देखिए सबसे बढ़िया एग्जांपल इसका, सबसे बढ़िया एग्जांपल देखिए, ध्यान से सुनना। देखिए अभी मैं समझा देता हूँ, इसको तो हटा ही दूं, चलिए अभी नहीं हटा रहा हूँ। जैसे ये है, जैसे ये ब्लॉक मैंने यहाँ रखा और इसके कांटेक्ट में एक सरफेस और ला दिया मैंने, यहां समझिए जरा, ये ब्लॉक मैंने यहां रखा, ये ये रखा, तो देखिए अब प्राइमरी फोर्स बताइए इस पर क्या लग रहा है। प्राइमरी फोर्स केवल ग्रेविटी लग रहा है भाई, जो कॉन्टैक्ट फोर्स है वो तो सेकेंडरी है, और दो ही फोर्स यहां लगेंगे, एक तो ग्रेविटी और एक कॉन्टैक्ट। कॉन्टैक्ट तो खुद ही सेकेंडरी है, बहुत देर से बता रहा हूं। तो प्राइमरी फोर्स इस पर केवल एमजी लगा, ये एमजी, अब देखिए, एक तो कांटेक्ट यहाँ पर यहाँ हुआ कांटेक्ट ये, और एक कांटेक्ट यहाँ हुआ, तो प्राइमरी फोर्स केवल वर्टिकल में लग रहा है, हॉरिजॉन्टल में नहीं लग रहा है, इसलिए जो normal reaction होगा ध्यान रखना केवल यहाँ पर आएगा एन वन, ये एन वन यहाँ तो लगेगा, यहाँ कांटेक्ट होने के बावजूद भी N two equal to zero होगा, एन टू बराबर जीरो होगा नॉर्मल कांटेक्ट होने के बावजूद भी, क्योंकि इस डायरेक्शन में कोई प्राइमरी फोर्स है ही नहीं, या ऐसे समझो इधर से कोई प्रेशर देने वाला है ही नहीं, और जब तक इधर से कोई प्रेशर नहीं देगा एन टू पिक्चर में आ ही नहीं सकता, एन टू पिक्चर में आ ही नहीं सकता। और एग्जाम्पल देखो, और एग्जाम्पल देखो, हाँ यही ऐसे होता, देखो ये देखिए ऐसे होता, ये यहां पर रखा हुआ है। अब देखिए प्राइमरी फोर्स एम जी होगा वो तो नीचे लगी रहा होगा, और मान लीजिए इधर से हमने एक फोर्स और लगा दिया इस पे, एफ बराबर मान लो दस न्यूटन जो भी मान लो, तो अब इधर से प्रेशर है तो अब यहां भी normal reaction आएगा एन टू, यहां भी आएगा अब एन टू, अब N two not equal to zero होगा, और ये प्राइमरी फोर्स नीचे को प्रेशर दे रहा है इसलिए अब ऊपर की तरफ भी normal reaction आएगा एन वन, अब ये आएगा पिक्चर में, और अगर मैं इसको हटा दूंगा तो ये तुरंत जीरो हो जाएगा, अगर इसको हटा दूंगा तो ये जीरो हो जाएगा। मतलब normal reaction आएगा तभी जब कोई प्राइमरी फोर्स लग रहा होगा, जब कोई प्राइमरी फोर्स लग रहा होगा। ठीक है, बात समझ में आती है। अगर जैसे, अगर उदाहरण के लिए सुनिए, जैसे ये ब्लॉक होता, ये ब्लॉक, और मैं इसको एक ऐसे डिब्बे के अंदर रख देता जिसमें ग्रेविटी की वैल्यू जीरो होती, तो भले ही आप इसको यहां रख देते, तो अब देखिए ग्रेविटी की वैल्यू जीरो है तो नीचे जो mg लग रहा होगा वो तो जीरो होगा, तो normal reaction भी अब नहीं आएगा प्यारे बच्चों, क्योंकि ये तो सेकेंडरी फोर्स है। जब कोई प्राइमरी फोर्स इसको लगने के लिए मजबूर करेगा ये पिक्चर में तभी आएगा, इससे पहले ये पिक्चर में नहीं आएगा, चाहे जो हो जाए ये नहीं आएगा पिक्चर में, तो इसलिए normal reaction भी नहीं लगेगा। तो ध्यान रखना, भले ही कांटेक्ट हो या कांटेक्ट ना हो, normal reaction तभी पिक्चर में आता है जब कोई प्राइमरी फोर्स उसको प्रेस करता है बॉडी को, या कॉन्टैक्ट सरफेस को प्रेस करता है, तो normal reaction reaction के रूप में उभर कर आता है। ठीक है, बहुत अच्छा पॉइंट था ये, मैंने लिख दिया आपको। और उदाहरण देख लीजिए, जैसे मान लीजिए इस तरीके का सरफेस होता, ठीक, इस तरीके का सरफेस होता, ये ब्लॉक होता तो देखिए अब ग्रेविटी भले ही इधर लग रहा होता, पर यार एक कंपोनेंट इधर भी तो लग रहा होता एमजी ग्रेविटी का, एमजी जो भी मान लो साइन थीटा, और इधर लग रहा मान लो ये थीटा होता, इधर लग रहा होता एमजी कॉस थीटा। तो अब देखो यहाँ पर अब ये normal reaction जीरो नहीं होता, अब ये जीरो नहीं होता, क्यों इस डायरेक्शन में प्रेशर है ना एमजी साइन थीटा का, तो अब ये N one not equal to zero होता। ऐसे ही अब इस डायरेक्शन का normal reaction भी N two not equal to zero होता, क्योंकि इस डायरेक्शन में भी तो प्रेशर लग रहा है एम जी कॉस थीटा का। क्लियर हुआ? तो अब normal reaction जीरो नहीं होगा, ध्यान रखना। लेकिन अगर ये सरफेस ये होता, इसको हम ऐसे कर देते, ऐसे ऐसे, तो देखिए अब भले ही यहाँ पे कांटेक्ट होता, भले ही कांटेक्ट है यहाँ पर, बार बार बता रहा हूं, पर mg जो प्राइमरी फोर्स है वो ऐसे लग रहा है, तो इधर तो कोई प्राइमरी फोर्स नहीं है ना, या इस वाले कांटेक्ट को प्रेस करने के लिए कोई फोर्स नहीं है ना, तो यहां पर जो normal reaction लगेगा यार, यहां पर ये जो N2 लगेगा ये जीरो आ जाएगा। यहां पर प्राइमरी फोर्स है प्रेशर देने के लिए, इसलिए ये वाला normal reaction जीरो नहीं होगा, ये वाला normal reaction जीरो नहीं होगा। क्लियर हुआ? इस तरह से कहानी होती है। तो कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट होने के बावजूद भी कई बार normal reaction नहीं लगता है। ये सब वो पॉइंट बनेंगे आगे चल के जो आपके कंफ्यूजन के पॉइंट बनेंगे, पर अभी से अगर क्लियर है तो कोई कंफ्यूजन के पॉइंट बन ही नहीं पाएंगे, उनको मौका ही नहीं मिला कंफ्यूजन को जनरेट होने का। ठीक है, एक और यहाँ पर बहुत बेहतरीन न्यूटन के थर्ड लॉ को लेके क्वेश्चन होता है, उसको भी देख लो जरा। देखो मैंने लिखा है identify the action and reaction pair of all forces acting on the block. Block मैंने बनाया नहीं था जानबूझ के, बनाता हूं यहाँ पे, ठीक है, जरा देखिए। आपको एक्शन reaction पेयर आइडेंटिफाई करने, बहुत ही दमदार क्वेश्चन है, हर बुक के अंदर दिया हुआ है। देखिए ये क्वेश्चन है, जैसे ये होता अर्थ, ये अर्थ है, और अर्थ के ऊपर मान लीजिए मैंने एक टेबल ले लिया, ये, ये टेबल, ठीक, ये टेबल ले लिया, टेबल के ऊपर एक ब्लॉक ले लिया, ये ब्लॉक है। अब इस पर जितने भी फोर्सेज लग रहे हैं सबका एक्शन reaction पेयर आइडेंटिफाई करना है। क्या कंफ्यूजन आता है वो भी आपको समझाऊंगा। ये अर्थ, सबसे पहले देखिए जो अर्थ ने खींचा हुआ इसको ग्रेविटी से खींचा हुआ एमजी से, ये एमजी लगा। तो सबसे पहले तो मैं बता दूं, जो बच्चे होते हैं कमजोर हो चाहे होशियार हो, सबके सबको ये लगता है कि अब एमजी लगेगा और यहां पे लगेगा normal reaction.
और इतना सब जानते हैं कि जब इस बॉडी का एफबीडी बनाएंगे, अभी खैर नहीं सिखाया बनाना, पर अभी इतना समझा देते हैं कि नीचे तो लगा एमजी और ऊपर लगा normal reaction. और आगे मैं आपको पढ़ाऊंगा जब बॉडी वर्टिकल में मूव नहीं कर रही है तो एन बराबर खुशी खुशी एमजी होता है, और लोगों को लगता है कि एमजी का रिएक्शन normal reaction है। स्टूडेंट, स्टूडेंट्स को लगता है, स्टूडेंट्स को लगता है, क्या लगता है, एमजी का रिएक्शन normal reaction है, ऐसा लगता है, जो कि गलत है। ऐसा लगता है लेकिन गलत है। असल में आपको एक बात मैंने बताई थी, एमजी तो फोर्स ऑफ ग्रेविटी है और normal reaction electromagnetic force है। तो मैंने ये कहा था कि एक्शन रिएक्शन पेयर में दोनों फोर्सेस के नेचर सेम होते हैं। अगर एक्शन ग्रेविटी होगा तो रिएक्शन भी ग्रेविटी होगा। अरे एमजी का रिएक्शन normal reaction हो ही नहीं सकता, क्योंकि normal reaction एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है और ग्रेविटी एक ग्रेविटेशनल फोर्स है। ये एक्शन रिएक्शन पेयर में कभी नहीं हो सकते यार। एक्शन रिएक्शन फोर्सेस के नेचर सेम होते हैं। पहले तो दिमाग की बत्ती यहां से जलाओ। तो एमजी का जो रिएक्शन होगा वो अर्थ के सेंटर पर लगा होगा, ये एमजी ये है, ध्यान रखना। तो इस एमजी का और ये है एक्शन रिएक्शन पेयर, ये है एक्शन रिएक्शन पेयर, ध्यान से सुन लो, ये है एक्शन रिएक्शन पेयर। हाँ, ये जो normal reaction है ये, ये लगा है by the table on the block, ये टेबल ने ब्लॉक पे लगाया है और ये लगाया है by the block on the table, ये ब्लॉक ने टेबल पे लगाया है। ये दोनों इलेक्ट्रोमैग्नेटिक हैं, अलोंग द सेम लाइन लग रहे हैं, मैग्नीट्यूड सेम है। ये दोनों एक्शन रिएक्शन पेयर हैं, ए आर पेयर लिख देता हूं, एक्शन रिएक्शन पेयर। तो इस एन का रिएक्शन ये एन है, इस एम जी जो अर्थ ने लगाया उसका रिएक्शन ये एम जी है। सीख लो, बहुत ही फेमस एग्जांपल है, अक्सर एग्जाम में आता है। ये बात वहीं से निकल कर आ रही है कि एक्शन रिएक्शन जो फोर्सेज होते हैं उनका जो नेचर होता है सेम होता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एक्शन होगा तो रिएक्शन भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ही होगा, अगर एक्शन ग्रेविटेशनल होगा तो रिएक्शन भी ग्रेविटेशनल ही होगा। ठीक है, ये बात आपको क्लियर हो गई। चलो अब अगला फोर्स देख लेते हैं, धागे का टेंशन। ठीक है, तो देखिए tension force of a string. तो यार ये बात तो हमारी आपकी पहले ही हो चुकी है कि ग्रेविटी वाले फोर्स को छोड़ के जितने भी फोर्सेस पिक्चर में हैं सब के सब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक हैं। तो ये भी कैसा फोर्स है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स।
इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है सब के सब फोर्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, ठीक है, ये भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है, ठीक है। देखिए जरा, अब देखिए सबसे पहले आइडियल स्ट्रिंग जान लो, आइडियल, ठीक है, आइडियल। तो आइडियल स्ट्रिंग में कोई मास नहीं होता है और ये इनएक्सटेंसिबल होती है। इन मास का तो मतलब समझ गए, मासलेस मतलब नो मास, नो मास। यार फिजिक एक्चुअली में ऐसा नहीं हो पाता है, लेकिन ये सिर्फ अजम्पशन होते हैं कि ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है ना कि बिना मास के कोई धागा बन जाए, पर हम मानते हैं धागा यार यही है, देखो ये धागा, इसी की बात कर रहे हैं। अब भले ही आप कैसा भी सोच लो, इसमें कोई ना कोई तो मास होगा ना, लेकिन जब क्वेश्चंस में हम इसको यूज करेंगे तो हम कहेंगे इसमें कोई भी मास नहीं है, ठीक है ना, कोई भी मास नहीं है, हम इसमें ये मान के चलते हैं। और इनएक्सटेंसिबल का मतलब होता है कि नो तनाव, नो तनाव। तनाव का मतलब कि जैसे मान लीजिए इसकी लंबाई एक मीटर मान लो और आपने इसको खींचा, कस के खींचा, तो रबर जैसे तन जाता है, लंबाई बढ़ जाती है। पर हम ये मानते हैं कि जो आइडियल स्ट्रिंग होती है, फोर्सेस लगाने पर इसका तनाव मतलब इसकी लंबाई नहीं बढ़ती है, तो इनएक्सटेंसिबल। अगर इसकी लंबाई एक मीटर है नॉर्मल सिचुएशन में, ऐसे ऐसे पड़ी हुई है टेबल के ऊपर, तो जब मैं फोर्स लगा के खींचूंगा तब भी लंबाई कितनी मान के चलूंगा, एक ही मीटर मान के चलूंगा। तो इस बात को मैं क्या कहता हूं, इनएक्सटेंसिबल, मतलब इसमें कोई भी तनाव नहीं आएगा। तो दो बातें खास होती हैं आइडियल स्ट्रिंग की, एक तो इसमें सॉरी कोई मास नहीं होगा और कोई भी फोर्सेज लगाने पर लंबाई नहीं बढ़ेगी, इनएक्सटेंसिबल। ओके ठीक है, चलिए अब देखिए टेंशन, टी से डिनोट करूंगा इसको मैं, सब समझाता हूं इसको। Tension in a string is an electromagnetic force, मैंने पहले ही बता दिया। It arises when string is pulled, इस शब्द से सुनना शुरू करो। देखिए जैसे ये धागा है, ठीक है, आओ जरा बेटा ऐसे हाथ कर लो। अब जैसे इस बच्चे के हाथ में मान लो मैंने इसको धागे को बांध दिया, ठीक है, इसको मैंने यहाँ पर बांध दिया, ठीक है, ध्यान से सुनना। अब देखिए ये जो धागा लटका हुआ इसमें कोई टेंशन नहीं है। हाँ अगर देखो मैं इसको खींचूंगा नीचे की तरफ, देखो ये ये अब इसमें टेंशन आया, मतलब इसमें टेंशन अराइजेस मतलब तभी जनरेट होगा जब इसको कोई पुल करेगा। तो एक बात बताइए, क्या आपको थोड़ी थोड़ी खुशबू ये normal reaction की दे रहा है? क्योंकि देखिए normal reaction भी एक सेकेंडरी फोर्स था, वो पिक्चर में तभी आता था जब कोई प्राइमरी फोर्स पहले उसको लगने के लिए मजबूर करता था। तो अगर ये धागा ऐसे लटका हुआ है तो इसमें कोई टेंशन नहीं, हर जगह टेंशन जीरो, और मैंने जैसे ही खींचा इसमें टेंशन आ गया। तो मैंने लिखा हुआ है, ठीक है बेटा बैठ जाओ, बहुत बहुत धन्यवाद, ये मेरा बेटा है प्यारा सा।
तो मैंने आपको बता दिया कि it arises when string is pulled, मतलब धागे को पुल करोगे तभी इसमें टेंशन आएगा, ठीक। If massless string is not pulled tension in it is zero. इतना लिख लो, फिर मैं समझाना शुरू करता हूं। अगर मासलेस धागे को आप पुल नहीं करोगे तो उसमें कोई टेंशन आ ही नहीं सकता। अब आप कहेंगे सर मास वाले का क्या होगा, वो नॉन आइडियल है, उसकी चीजें अलग से समझाऊंगा, डोंट वरी फॉर दैट, ठीक है। चलिए हटाता हूं, स्क्रीनशॉट ले लो। तो देखिए इतनी बातें हो गई हमारी आपकी, ठीक। जैसे ये धागा है, ये धागा है, हालांकि थोड़ी थिकनेस बना लेता हूं पर थिकनेस होती नहीं है, फिर भी बना लिए। तो देखिए अभी ये धागा आराम से लटका हुआ है, तो इसमें जो टेंशन होगा हर पॉइंट पर टेंशन जीरो होगा, ठीक। आइडियल है, आइडियल है, आराम आराम से सुन लो, आइडियल है, आइडियल का मतलब मास जीरो है, ठीक है, और इनएक्सटेंसिबल। अब जैसे ही मान लो आप इसको पुल करोगे नीचे की तरफ, जैसे आपने पुल किया, जैसे ऐसे ले लो, अब जैसे ही आप इसको पुल करोगे ऐसे करके, आपने हाथ से पकड़ के इसको खींचने की सोची, ठीक, तो आपने पुल किया, तो मान लो पुल करके आपने इस पर फोर्स लगाया एफ, ठीक, तो यह by the agent, by the agent on the string, धागे के ऊपर एजेंट ने फोर्स लगाया, तो जैसे ही तो तुरंत इसमें एक टेंशन आएगा, देखिए इस तरह से ये ये तुरंत टेंशन आएगा, ये टेंशन यहां भी पहुंचेगा, इस तरीके से लगेगा, ठीक। अब एक बात ध्यान रख लेना, मेन पॉइंट कुछ लिख देता हूं, मेन पॉइंट बहुत ध्यान से सुनना। एक आइडियल स्ट्रिंग में पूरे धागे में, एक सिंगल धागे में टेंशन हर जगह सेम जनरेट होता है, तो tension in an ideal string is same throughout the string, throughout the string, पूरे स्ट्रिंग में टेंशन सेम होता है, ये ध्यान रखना, पूरे स्ट्रिंग में टेंशन क्या होता है, सेम होता है, ठीक, पूरे स्ट्रिंग में टेंशन क्या होता है, सेम होता है। जैसे मैं यहाँ पे एक ब्लॉक लटका देता, ध्यान से सुनना, अभी छोटी छोटी बातें आपको बहुत क्लियर हो जाएंगी। जैसे ये धागा है और मैंने मान लिया यहाँ पर एक फाइव के जी का ब्लॉक लटका दिया, जैसे जब तक धागा नहीं लटक रहा था, एक मिनट, जैसे यहाँ पर ये ये धागा मैंने लटकाया, अभी कोई ब्लॉक नहीं है, तो टेंशन क्या होगा, पूरे धागे में जीरो होगा। जैसे ए पॉइंट ले लो, जैसे ए पॉइंट ले लो या बी पॉइंट ले लो, तो यहाँ पर टेंशन टी ए बराबर जीरो होगा, यहाँ पर भी टी बी बराबर भी जीरो होगा। लेकिन जैसे ही, अभी रुको यार काम है थोड़ा बैठो, जैसे ही मान लो, जैसे ही मान लो मैंने इस पर एक ब्लॉक लटका दिया, जैसे ये लटका दी कोई बॉल, तो मान लो इसको मैंने फाइव के जी से फाइव के जी की बॉल लटकाई, तो अब नीचे लगेगा फाइव जी, जी होता है टेन, ही हो जाएगा फिफ्टी न्यूटन। तो नीचे की तरफ फिफ्टी न्यूटन का फोर्स लगेगा। इतनी physics आती है, भले ही मैंने इक्विलिब्रियम ऑफ बॉडीज नहीं पढ़ाया है, तो अगर फिफ्टी न्यूटन नीचे लग रहा है तो तुरंत धागे का टेंशन इसमें टी ऊपर आएगा, कितने का बताइए, फिफ्टी न्यूटन ही आएगा। अब मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, जितने भी पॉइंट ले लो, ये ले लो, ये ले लो, ये ए था, ये बी था, तो यहाँ पर भी टेंशन कितना आएगा, पचास न्यूटन आएगा। दिमाग में ले लो, धागे के हर पॉइंट पर टेंशन सेम होता है, यहाँ पर भी टेंशन कितना आएगा, फिफ्टी न्यूटन ही आएगा। हर पॉइंट पर टेंशन क्या होता है, एक धागे में सेम होता है। हर पॉइंट पर किसी तरीके से आप ले लीजिए, एक, एक धागे में हर पॉइंट पर टेंशन क्या होता है बच्चों, सेम होता है। ठीक, ठीक है, चलिए आगे बढ़े और देखिए फिर एक कॉन्सेप्ट वाला पॉइंट। ये जो धागे का टेंशन होता है ये एक सेकेंडरी फोर्स होता है। जब तक आप धागे को पुल नहीं करेंगे तब तक ये टेंशन जनरेट ही नहीं हो सकता। तो देखिए tension force of, tension force of a string is secondary, secondary in nature. ये सेकेंडरी होता है, ध्यान रखना, ठीक है। सेकेंडरी मतलब कोई प्राइमरी फोर्स लगेगा तब ये पिक्चर में आएगा, अदरवाइज ये पिक्चर में नहीं आएगा। तो इसका जो नेचर होता है वो सेकेंडरी होता है, ये सेकेंडरी होता है, ठीक। पहला पॉइंट इसको लिख लो। दूसरा, ये जो tension force होता है ये कभी भी पुशिंग नहीं होता है, पुलिंग होता है हमेशा। जैसे उदाहरण के लिए आओ बेटा, जैसे इस बच्चे के हाथ में मैंने धागा बांधा, तो देखिए इसकी मदद से, देखिए ऐसे रख लो, हॉरिजॉन्टल रख लो हाथ को, यूं रख लो, देखिए इसको मैं खींच सकता हूँ, देखिए खींच सकता हूँ, खींच सकता हूँ, पुल कर सकता हूँ, पर पुश नहीं कर सकता। जैसे ही मैं पुश करूंगा धागा क्या कर जाएगा, स्लैक कर जाएगा। तो ये हमेशा पुलिंग इन नेचर होता है, इसे पुश नहीं किया जा सकता। जबकि normal reaction कैसा था, पुशिंग इन नेचर था, उसे पुल नहीं किया जा सकता था। तो इट इज पुशिंग नहीं, it is pulling in nature, अब सुनिए, यहाँ पे एक पॉइंट निकल के आएगा, ये पुलिंग होता है, तो जो पुलिंग फोर्सेज होंगे physics में जितने भी, अभी से दिमाग में ले लो, जहां भी कोई कॉन्टैक्ट पॉइंट आएगा, जहां भी कोई कॉन्टैक्ट पॉइंट आएगा उससे हमेशा अवे लगेगा, हमेशा हमेशा अवे लगेगा। तो ठीक है, that is why, that is why direction of, that is why direction of contact force, sorry गलत लग गया, that is why direction of tension force at the contact point, at the contact point is, बताइए अब ये पुलिंग है तो पुलिंग में होगा तो अवे होगा कि टुवर्ड्स होगा? अवे होगा, क्योंकि पुशिंग होता तो उसकी तरफ होता और पुलिंग है तो अवे होगा। तो force at the contact point is away from the contact point, इसलिए इसका डायरेक्शन हमेशा कॉन्टैक्ट पॉइंट से अवे होता है। इसको जरा ऐसे समझिए, देखिए आओ बेटा, जैसे देखिए, पकड़ो इसको हाथ में पकड़ो आराम से, ये है जैसे हम दोनों एक दूसरे को देखिए ऐसे करके पुल कर रहे हैं, तो मेरे उंगली पे देखिए टेंशन इधर लगेगा क्योंकि मेरे उंगली को पुल कर रहा है और इस, इस बच्चे की उंगली को भी पुल कर रहा है। अब मान लो ऐसा होता, अपना दूसरा हाथ भी लाओ, इसको ऐसे पकड़ो, इस हाथ को लाओ, यहाँ पकड़ो, इस यहाँ रखो। जैसे इसकी उंगली में मान लो मैंने ये फांस दी, छोड़ो यार मैं जैसे कहूँ वैसे करो, अरे यार मैं जैसे कहूँ वैसे, जैसे मैंने ये कर दिया, तो अब ऊपर करो, अब ध्यान से देखो, अब यहाँ पर देखो एक तो ये कॉन्टैक्ट पॉइंट है, एक ये कॉन्टैक्ट पॉइंट, एक ये कॉन्टैक्ट पॉइंट, एक कॉन्टैक्ट पॉइंट, तो देखो मेरी उंगली पर भी इधर लग रहा है अभी। अब इस उंगली पर देखिए तो देखो ये कॉन्टैक्ट पॉइंट है, तो इस ये धागा लगा, ये धागा लगे, तो इस पर ये ऐसे लगेगा। प्लीज ध्यान से देखो यार, इस उंगली को ये धागा तो पुल कर रहा है ना, और ये भी पुल कर रहा है, समझ रहे हो ना, तो इससे इधर लगेगा, इससे इधर लगेगा, और यहाँ पर भी ऐसे लगेगा। तो और मैं एक कॉन्टैक्ट पॉइंट ले लूँ, और एक कॉन्टैक्ट जैसे ये ले लिया, ये ले लिया, ऐसे देखो यहाँ पर। अब इसको देखो इधर लगेगा और यहाँ पर इधर लगेगा, तो कॉन्टैक्ट पॉइंट से हमेशा क्या लगता है, अवे लगता है। जितने भी कॉन्टैक्ट पॉइंट आ जाए तुरंत धागे का tension away from the contact point लगने लगता है। बहुत ही गोल्डन पॉइंट है, मजा आ जाएगा इस चीज से, इतना लिख लो तुम। तो धागे का टेंशन हमेशा कॉन्टैक्ट पॉइंट से अवे लगने लगता है, दिमाग में रखना, ठीक है। बना डायग्राम, जैसे देखिए, जैसे देखिए एक स्ट्रिंग होती है, आराम से सुन लो, या और ले लेते हैं, चलो वर्टिकल, जैसे ये होता, ये है, तो अभी कोई नहीं, कोई भी पुल नहीं कर रहा है, तो टेंशन क्या होगा, जीरो होगा।
अब जैसे मैंने यहाँ पे एक बॉल लटका दी तो तुरंत ये इसको पुल करेगा, ग्रेविटी का फोर्स इसको पुल करेगा, तो तुरंत इसमें धागे का टेंशन टी आएगा, जो कॉन्टैक्ट पॉइंट से अवे होगा टी। अब देखिए कहीं भी ले लो कोई पॉइंट, हर जगह टेंशन टी कहलाएगा, और यहाँ पर भी ये पुल करेगा कॉन्टैक्ट पॉइंट से अवे। ये अगर मैं दो चार बॉलें और लटका दूं बीच में, देखो एक बॉल ये लटका देता, एक ये लटका देता, दो ही लटकाई है, चलो। तो यहाँ पर भी देखिए, अब देखिए ये स्ट्रिंग वन है, इसको स्ट्रिंग नंबर वन कह रहा हूं मैं, इसको मैं स्ट्रिंग नंबर टू कह रहा हूं, this is string number two. अब देखिए यहाँ पे मान लो इसका मास एम वन है, इसका मास एम टू है, तो ये इसको पुल करेगा नीचे एम वन जी से। तो ध्यान रखना एक धागे में एक ही टेंशन होता है, तो अगर ये ए पॉइंट है और ये बी पॉइंट है, तो ए से बी में एक ही टेंशन होगा जो भी वैल्यू होगी। ऐसे ही यहाँ पे सी पॉइंट है, बी से सी में एक ही टेंशन होगा जो भी वैल्यू हो, ठीक है। अब देखो कॉन्टैक्ट पॉइंट से टेंशन हमेशा अवे लगेगा, तो ये कॉन्टैक्ट पॉइंट है, इससे टेंशन ऊपर लगेगा, प्लीज ये, ये सीखो, ये टी वन, और यहाँ पर भी एक ही टेंशन होगा, तो ये कॉन्टैक्ट पॉइंट से इससे अवे लगेगा टी वन, ये फंडा है। ऐसे यहाँ पर ये लगेगा इधर टी टू, और इसमें एक ही टेंशन होगा तो ये लगेगा टी टू। ये कंसेप्ट की बात है। एक धागे में हमेशा एक जैसा टेंशन होता है, एक धागे में एक जैसा टेंशन होता है और कॉन्टैक्ट पॉइंट से हमेशा अवे लगता है। कितना सिंपल है, ठीक है। चलिए स्क्रीनशॉट लेते जाओ। जैसे हम दो चार ब्लॉक बना लेते हैं इस तरीके से, ये है एक ब्लॉक यहाँ रखा हुआ है, एक ब्लॉक ये रखा हुआ है, चलिए ये ले लिए। यहाँ पर इसको पुल कर रहा है, मान लो एफ के फोर्स के साथ पुल किया जा रहा है, ठीक। तो इसमें तुरंत कॉन्टैक्ट पॉइंट से अभी टेंशन जनरेट होगा, ये टी वन। यहाँ कॉन्टैक्ट पॉइंट हो तुरंत टेंशन को अभी लगा दो, ये टी वन। ये कॉन्टैक्ट पॉइंट इधर धागा बदल गया, टेंशन बदल दो, टी टू। कॉन्टैक्ट पॉइंट से हमेशा अवे दिखा दो, धागा बदल गया टेंशन बदल दो, टी थ्री। धागा बदल गया टेंशन बदल दो, और टेंशन को हमेशा कॉन्टैक्ट पॉइंट से अवे लगा दो। इससे सिंपल दुनिया में कुछ भी नहीं है। तो यही है भैया धागे का टेंशन टी, इतना आसान है, ठीक है, क्लियर है। तो इतना ही सफिशिएंट है टेंशन को लेके। अब आपको फंडा पढ़ाता हूं पुली का। देखिए अब आता है कंसेप्ट ऑफ पुली, तो फिर से वही आइडियल पुली। तो पुली बेसिकली क्या होती है, आपने गांव में वो देखा होगा, कई बार पुराने मूवी वगैरह में देखा होगा, जब कुएं से पानी को खींचते हैं तो धागा जो होता था उसको पुली के ऊपर होके चलाते हैं, ठीक है। तो वही पुली होती है। और पुली का एक एग्जाम्पल आपको दिलवाऊं, जैसे साइकिल होती है, साइकिल के ऊपर चेन चढ़ी होती है, उसको चलो भूल जाओ। आपने वो देखा है मोटर वगैरह जो पानी निकालती हैं, तो वो जो मोटर की जो मोटर का जो व्हील होता है उसके ऊपर जो पटा इसको कहते हैं, वो जो पट्टी होती है, वो जो चढ़ी होती है, वही बेसिकली पुली है, ठीक है। वही बेसिकली क्या है, पुली है, ठीक है। तो इट इज डिस्क शेप्ड, इसकी शेप डिस्क जैसी होती है, मैं बना देता हूं।
पुली इस शेप की मिलेगी आपको प्यारे बच्चों, इस शेप की। ये पुली का शेप होता है, इस ये इसका एक्सल होता है, ये इसका क्या एक्सल, ये इसका एक्सल कहलाता है, ठीक। ये इसका सरफेस होता है या पेरिफेरी होती है, जो भी मान लो, चलो उसको नहीं लिखता हूँ, ठीक है। इसके ऊपर धागा पड़ा होता है, ठीक है। इट इज मासलेस, इसमें कोई मास नहीं मानते हैं, जब ऐसा हो ही नहीं सकता। पर फिर भी physics के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए कागजों पर तो हम एटलीस्ट मासलेस मानी जा सकते हैं, तो इसको मासलेस कहते हैं, एम इक्वल टू जीरो। और फ्रिक्शनलेस होती है आइडियल पुली, और इसके सरफेस पे म्यू बराबर क्या होता है, जीरो होता है। म्यू एक नंबर है जो किसी सरफेस के खुरदरेपन को रिप्रेजेंट करता है कि कोई सरफेस कितना खुरदरा है, उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम एक नंबर इंट्रोड्यूस करते हैं जिसका नाम क्या होता है, म्यू होता है। अब आप जाइए, फालतू कैमरा हिल रहा है मेरा बार बार। तो म्यू बराबर क्या होता है, जीरो होता है। तो आइडियल पुली की समझ में आ गया होगा, मास जीरो होता है, डिस्क शेप्ड होता है। अगर आप इसको इधर से देखोगे, देखिए इधर से, अगर आप इधर से देखोगे इसको तो आपको ये दिखाई देगी यार, ये दिखाई देगी इधर से देखने पर, ये दिखाई देगी इधर से, ये इस तरह से दिखाई देगी। ये तो ऑब्लिक व्यू है इसका, ठीक है, ये दिखाई देगी आपको, ये आप एक्सल होगा ये, ठीक। इसके ऊपर जो धागा होगा वो इस तरीके से लिपटा होगा, असल में धागा भी समझा दें। तो देखिए जो पुली होगी वो ऐसी मिलेगी आपको, ठीक है। ये इसका, ये एक्सल, धागा इस तरीके से लिपटा होता है इसके ऊपर, ये पीछे होके धागा ऐसे आएगा घूमते हुए, ये, ठीक। जब इसका ये वाला व्यू देखोगे तो आपको ये दिखाई देगा, ठीक है। ये इसका एक्सल ऐसे लटका होता है, यहाँ पे बंधा होता है ना ये एक्चुअली ये, ये तो ये दोनों आपको ऐसे दिखाई देंगे, यहाँ पे ये बंधा हुआ, भाई इधर से देखोगे तो ये और ये एक ही दिखाई देंगे, ये और ये, ठीक है। और धागा इधर से लिपटा हुआ दिखाई देगा आपको, ये ऐसे, ये इसको असल में मेन आर्म कहते हैं, main arm of the pulley, ठीक। ये इसके साइड आर्म कहलाते हैं, इसको मैं साइड आर्म वन कहता हूं और इसको मैं कहता हूं साइड आर्म टू, ठीक है। ये होता है, ये पुली होती है, ये massless and frictionless, M equal to zero, mu equal to zero, ठीक है। और धागा भी आइडियल, इतना बना लो जरा, फिर मैं यहाँ पे कुछ बनाता हूँ, हटा दूँ इसको, अब मैं यही बनाऊंगा, ठीक है। अब देखिए ये बातें सीख लो जरा आइडियल पुली के लिए। फॉर एन आइडियल पुली, एक आइडियल पुली के लिए, एक आइडियल पुली में क्या करेंगे प्यारे बच्चों, ये इसका मेन आर्म होगा और ये इसका साइड आर्म, थोड़ा सा धागा ऊपर से बन गया। अगर देखिए धागे में टेंशन इसमें टी है तो पूरे धागे में टेंशन टी होगा हमें, ठीक है, टी होगा। अब आप ये कहेंगे सर पुली के ऊपर होके जा रहा है तब भी टेंशन टी होगा, तो सुनिए, अगर पुली फ्रिक्शनलेस है, अगर पुली फ्रिक्शनलेस है तो दोनों साइड आर्म में टेंशन सेम होता है। ये बात मैं यहां लिख देता हूं, भले ही मास हो या ना हो, बड़ा दमदार पॉइंट लिख रहा हूं मैं यहां पर। इफ पुली इज फ्रिक्शनलेस, अगर पुली फ्रिक्शनलेस है, if pulley is frictionless then, then tension, then tension force in both arms, both side arms is same. बहुत अच्छा पॉइंट है। अगर पुली फ्रिक्शनलेस है, ये क्वेश्चन कई बार पूछा भी जाता है, अगर पुली फ्रिक्शनलेस है तो दोनों ही साइड आर्म के अंदर टेंशन क्या होगा, सेम होगा। हाँ, no, no matter with mass, no matter with mass, मतलब क्या है, मास हो या ना हो, अगर पुली मासलेस है तो, सॉरी पुली फ्रिक्शनलेस है तो दोनों ही साइड आर्म का टेंशन सेम होगा। पहला पॉइंट, इसको पहला लिख दो। दूसरा पॉइंट, अगर इसमें टेंशन टी है, इसमें टेंशन टी है, तो इसमें जो टेंशन होगा, मान लो टी डैश मान लो, तो ध्यान रखना टी डैश बराबर टी प्लस टी होगा। ये कब होगा, जब मास इसमें जीरो होगा। ये भी पॉइंट आता है। कहने का मतलब मेन आर्म का टेंशन साइड आर्म के टेंशन के सम के बराबर कब होता है, व्हेन पुली इज मासलेस। तो ये स्टेटमेंट कब ट्रू होगा, व्हेन पुली इज मासलेस।
Pulley is massless. तो दो बातें अब आपके पकड़ में आ गई कि देखिए अगर पुली फ्रिक्शनलेस होगी तो दोनों साइड आर्म का टेंशन सेम होगा, दोनों साइड आर्म का टेंशन सेम होगा, और पुली मासलेस होगी तो इन दोनों tension force का सम इसके बराबर होगा, क्योंकि पुली इक्विलिब्रियम में नीचे कोई फोर्स है नहीं, इसलिए ये फोर्स इस दोनों को क्या करेगा, बैलेंस करेगा। अब देखिए पुली का जो मेन यूज होता है वो असल में फोर्स के डायरेक्शन को चेंज करने के लिए पुली काम आती है। इतना लिख लीजिए, फिर आगे बढ़ता हूं। देखिए main use of pulley, main use of pulley, pulley का जो मेन यूज होता है तो it is used to change the direction of force. ये फोर्स के डायरेक्शन को चेंज करने के लिए बहुत ही बढ़िया, बहुत ही यूजफुल इंस्ट्रूमेंट होता है पुली। पुली का यूज करके आप फोर्स के डायरेक्शन को चेंज कर सकते हैं। देखिए कैसे, देखिए कैसे। जैसे आप यहां पुली ले लो, ठीक है, ये आपने पुली ले ली, और मान लीजिए आपको इस ब्लॉक को ऊपर की तरफ उठाना है, मान लो ये सरफेस पर रखा हुआ है, ठीक है, तो आप क्या करो, एक धागा ले जाओ, ये धागा ऐसे आपने ले लिया और इसको पुली के ऊपर एक ऐसे करके गुजार दो ऐसे, और यहाँ पे एक, एक आदमी से को भैया इसको खींचो, ये इसको खींचे, ये खींचेगा एफ का फोर्स लगा के, तो तुरंत इसमें एक टेंशन डेवलप होगा टी, ये टेंशन घूम जाएगा क्योंकि दोनों ही पुली आइडियल है, तो दोनों ही साइड आर्म का टेंशन सेम होता है, और इस कॉन्टैक्ट पॉइंट से अब ऐसे लगेगा, तो इस ब्लॉक को ऊपर की तरफ उठाया जा सकता है, ऊपर की तरफ उठाया जा सकता है। तो देखिए इसने इसको नीचे खींचा, पर ब्लॉक को फोर्स किधर महसूस हुआ, ऊपर हुआ, तो पुली ने बेसिकली फोर्स के डायरेक्शन को चेंज कर दिया। ऐसे देखिए हॉरिजॉन्टल में भी चेंज कर देगा, जैसे ये पुली होती। अब देखिए इसको कोई ऐसे करके खींचे, ऐसे करके खींचे, तो ब्लॉक को आप ऊपर उठा सकते हैं यहां से ऐसे करके, है कि नहीं भाई। ये जो टेंशन आएगा इसमें हमेशा कॉन्टैक्ट पॉइंट से भी, हमेशा कॉन्टैक्ट, तो अब इसको ऊपर आप खींच सकते हैं। तो पुली फोर्स के डायरेक्शन को चेंज करने के काम में आता है, ठीक है, पुली फोर्स के डायरेक्शन को चेंज करने के काम में आता है। आगे बढ़े, अब देखिए इस चीज का यूज करना है कई जगह हमको, इस चीज का कि ये दोनों साइड आर्म के अंदर टेंशन सेम होता है और मेन आर्म में टेंशन टू टी मतलब इसका डबल होता है। अगर कहीं इस तरह की सिचुएशन आ जाए कि इसमें अगर आपको टेंशन टी मिले तो इसमें टेंशन कितना होगा, टी बाई टू होगा, टी बाई टू होगा, ठीक है। ये काफी सिचुएशंस आते हैं क्वेश्चंस में, उसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं, ठीक है। जरा देखिए, कुछ डायग्राम बनाता हूं, यहाँ पे इसको बांध दिया, जैसे देखिए, ठीक है, तीन पुली हैं यहाँ पे, तीनों बंधी हुई है धागा। और यहाँ पे मान लो मैंने एक टू के जी का ब्लॉक लटका दिया, तो find the tension in each string. तो जरा समझना ध्यान से, नीचे इस पर क्या लगेगा बताइए, टू जी लगेगा, और टू जी बराबर कितना होगा बताइए, ट्वेंटी न्यूटन होगा। तो इस धागे में देखिए, ये धागा यहाँ से शुरू हुआ है, ध्यान रखना, ये धागा यहाँ से, ये धागा यहाँ से शुरू हुआ है, ध्यान रखना। इस पूरे धागे में टेंशन एक जैसा होगा, और कितना होगा बताइए, हमेशा कॉन्टैक्ट पॉइंट से अवे, हमेशा कॉन्टैक्ट पॉइंट से अवे। तो इसमें जो टी आएगा वो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी न्यूटन। इसमें भी टी कितना आएगा बताइए, ट्वेंटी न्यूटन आएगा। इसमें ट्वेंटी न्यूटन, इसमें ट्वेंटी न्यूटन नीचे, तो इसमें जो ऊपर जाएगा टेंशन वो जाएगा फोर्टी न्यूटन। अब देखिए ये धागा यहाँ पे एक जैसा है, ध्यान से देख लो, ये, ये यहाँ तक ये पूरा एक धागा है, तो इस पूरे धागे में एक ही जैसा टेंशन होगा। तो इसमें भी कॉन्टैक्ट पॉइंट से अवे, तो इसमें भी कितना आएगा बताइए, फोर्टी न्यूटन, ठीक है। अब देखिए इसमें फोर्टी, इसमें फोर्टी, तो इसमें जो टेंशन बनेगा वो बनेगा एट्टी न्यूटन। और ये धागा देखिए यहां से यहां तक एक जैसा है, इस पूरे धागे में एक जैसा टेंशन होगा, तो यहाँ पे एट्टी न्यूटन, तो इधर इसमें भी एट्टी न्यूटन। हमेशा कॉन्टैक्ट पॉइंट से अवे, जहां भी कॉन्टैक्ट आ जाए टेंशन तुरंत कॉन्टैक्ट पॉइंट से अवे लगता है। तो इस तरीके से tension force का डिस्ट्रीब्यूशन होगा इस क्वेश्चन में। आराम से पॉज करके उतार लो, आराम से पॉज करके उतार लीजिए। बाद बाकी तो खूब क्वेश्चंस आएंगे तो आपको समझाएंगे ही, ठीक है। और एक एग्जांपल ले रहे हैं, अपने आप बना लेना इस बार उसको आप। फिफ्टी के जी का है, फाइव के जी। चलिए, find the tension in each string.
Find the tension in each string. हर धागे में आपको टेंशन बताना है। Find the tension in each string. तो देखिए, देखिए पुली को जरा स्ट्रिंग को समझाता हूँ। देखो ये स्ट्रिंग, ये स्ट्रिंग यहाँ से, ये देखो यार यहाँ तक एक है, ये देखो एक ही चल रहा है सब। एक धागे में एक जैसा टेंशन होता है तो यहाँ तक टेंशन सेम मिलेगा। अच्छा ये बॉडी इक्विलिब्रियम है, कहीं जा नहीं रही है, इतना तो आता ही है, तो नीचे लगेगा फाइव जी, और फाइव जी बराबर कितना होता है फिफ्टी न्यूटन। तो इस धागे में हर जगह टेंशन कितना मिलेगा बच्चों, फिफ्टी न्यूटन, हर जगह फिफ्टी न्यूटन मिलेगा। टी बराबर फिफ्टी न्यूटन, यहाँ पर भी टी बराबर फिफ्टी न्यूटन होगा, ध्यान रखना। पूरे धागे में टेंशन टी बराबर फिफ्टी न्यूटन, टी बराबर फिफ्टी न्यूटन। अब देखिए जो टेंशन होगा वो कॉन्टैक्ट पॉइंट से अवे होगा, तो जहां जहां आपको कॉन्टैक्ट पॉइंट समझ में आ जाए तुरंत tension force को उससे अवे लगा दो। तो देखिए यहाँ पे कॉन्टैक्ट पॉइंट है तो तुरंत टी ऊपर लग जाएगा, ये यहाँ पे कॉन्टैक्ट पॉइंट है तुरंत टी नीचे लग जाएगा, यहाँ पे कॉन्टैक्ट है तुरंत टी इधर लग जाएगा, यहाँ पे कॉन्टैक्ट पॉइंट है टी इधर लग जाएगा, यहाँ पे कॉन्टैक्ट पॉइंट टी इधर लग जाएगा, कॉन्टैक्ट पॉइंट इधर टी इधर लग जाएगा, कॉन्टैक्ट पॉइंट यहाँ पे टी ऐसे लग जाएगा, कॉन्टैक्ट पॉइंट यहाँ पे टी ऐसे लग जाएगा, कॉन्टैक्ट पॉइंट यहाँ पे टी ऐसे लग जाएगा। अब देखिए अब ये दूसरा धागा है, तो ये मेन आर्म है और ये साइड आर्म है। तो बताइए साइड आर्म का टेंशन ऑब्वियसली अगर इसमें आपको कॉन्टैक्ट पॉइंट से तो अभी लगेगा, टी मान लो, इसमें भी टी मान लो, तो देखिए क्या हो जाएगा, टू टी बराबर इसके बराबर हो जाएगा फिफ्टी न्यूटन, तो टी बराबर ट्वेंटी फाइव न्यूटन। तो इन दोनों धागों में टी कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव न्यूटन आ जाएगा। ठीक है, तो आपको टेंशन का डिस्ट्रीब्यूशन क्लियर हो गया। ठीक है, तो इसी तरीके से मैं इस लेक्चर को यहीं पर कंप्लीट करता हूँ। आज मुझे दो फंडे आपको क्लियर करने थे, एक normal reaction, एक धागे का टेंशन। कल मैं अब आपको लूँगा इक्विलिब्रियम ऑफ बॉडीज। अब physics बहुत मजबूत होती चली जाएगी, आप लोग लगातार पढ़ाई करते रहो। ठीक है, चलिए अगले लेक्चर की तैयारी करते हैं और आप लोग यहाँ तक के लेक्चर को कंप्लीट करो। आज मैंने दो लेक्चर लगातार कंप्लीट कर दिए थे क्योंकि संडे को लेक्चर बना नहीं पाया था। चलिए ठीक है, पढ़ाई करते रहो।